हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? चलिए, तो CrPC में कहाँ पहुँच गए तुम लोग? जजमेंट चैप्टर हो गया था पूरा, ठीक है। चैप्टर सत्ताईस हो चुका है, अब चैप्टर अट्ठाईस पढ़ेंगे, ठीक है। तबीयत खराब हो गई है, वायरल वायरल चल रहा है, तो हम भी उसके चपेटे में आ गए हैं, ठीक है। एविडेंस देख रहे हैं कि नहीं देख रहे हैं आप लोग? अरे भाई, D P sir Indian evidence act पढ़ा रहे हैं, ठीक है। चैनल की प्लेलिस्ट पे जाइए, उसको देखिए, समझे कि नहीं? एविडेंस बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। एविडेंस अगर समझ में आ गया तो एक मेजर सब्जेक्ट आपका दूर हो जाएगा, ठीक है। चलिए, हम लोग पढ़ रहे हैं आज, हवा तेज चल रही है, देखिए एक मिनट, इसका कुछ उपाय करते हैं। वायरल बहुत चल रहा है इस समय, ठीक है। दो दिन से फीवर आ रहा है हमें भी। चैप्टर अट्ठाईस, देखिए चैप्टर अट्ठाईस में क्या है? confirmation of सब चैप्टर अट्ठाईस सेक्शन कहाँ से कहाँ तक है? तीन सौ छियासठ से तीन सौ इकहत्तर, यस तीन सौ इकहत्तर, ठीक, समझे कि नहीं? चैप्टर अट्ठाईस confirmation of death sentence. ऐसा करिए, सबकी पावर बताइए, किसके पास कितनी पावर होती है पनिशमेंट देने की, ठीक है, जल्दी बताइए। चलिए, सेक्शन अट्ठाईस और उनतीस, इन दोनों को जब हम लोगों ने पढ़ा था तब हमें पता चला था किसकी क्या पावर होती है, ठीक है। हाई कोर्ट की कितनी होती है? अनलिमिटेड, ठीक है। अनलिमिटेड का मतलब जो भी कुछ लॉ में दी गई हो पनिशमेंट वो सब दे सकता है, ठीक है। क्या है अनलिमिटेड का मतलब? वही कि भैया जो जो लॉ में जो जो पनिशमेंट दी हुई है वो कोई भी पनिशमेंट दे सकता है, ठीक। High court, court of session कोई सी भी unlimited, but in case of death sentence, अगर death sentence की देगा, in case of death sentence confirmation by high court, Confirmation by high court. क्या है इसका मतलब कि भैया कोर्ट ऑफ सेशन भी कोई भी पनिशमेंट दे सकता है, इंक्लूडिंग the death punishment, लेकिन अगर डेथ पनिशमेंट देगा तो हाई कोर्ट के confirmation जरूरी है, ठीक। उसके अलावा और कौन था? सी जे एम। सी जे एम की कितनी थी? नहीं, ये सेशन जज है, ठीक है। कोर्ट ऑफ सेशन में सेशन जज करिए इसको, सेशन जज और असिस्ट एडिशनल सेशन जज, ठीक है, एडिशनल सेशन जज, ठीक। असिस्टेंट सेशन जज की कितनी थी? असिस्टेंट सेशन जज साहब की थी अप टू टेन इयर्स, है कि नहीं। उसके बाद सी जे एम साहब, सी जे एम साहब की कितनी थी? Up to yes seven years. उसके बाद judicial magistrate first class up to very good three years. उसके बाद जुडिशियल मजिस्ट्रेट सेकंड क्लास, ठीक है, अप टू वन ईयर। समझे कि नहीं? अभी मैं सोच रहा था कि जुडिशियल मजिस्ट्रेट सेकंड क्लास की छः महीने कर दूं, क्यों? जिससे आप लोग कमेंट करके ठीक करते उसे, ठीक है। लेकिन हमने कहा छोड़ो यार, लिख दो, ठीक है। कई बार क्या होता है आपके कमेंट लेने के लिए गलत लिखना पड़ता मुझे, ठीक है, कि आप नोटिस करें उसे, ठीक है। चलिए फिर भी चेक कर लेना, गारंटी किसी चीज़ की नहीं है, गलती हो सकती है, ठीक है, इसको चेक कर लीजिएगा। ये है कौन कितनी पनिशमेंट दे सकता है। फोकस कहाँ करना है हम लोग को इसको, कि सेशन जज और एडिशनल सेशन जज ये दोनों ही डेथ पनिशमेंट भी दे सकते हैं, लेकिन डेथ पनिशमेंट जो है कंफर्म की जाएगी पहले, ठीक है। कहाँ दिया हुआ है ये? शायद सेक्शन अट्ठाईस का क्लॉज टू है, ठीक है, चेक कर लीजिएगा कहाँ पे है, सेक्शन अट्ठाईस के क्लॉज टू। तो इस अट्ठाईस से और इस अट्ठाईस तक, ठीक है, सेक्शन अट्ठाईस ये बोलता है कि ठीक है सेशन जज, एडिशनल सेशन जज डेथ पेनल्टी तो दे देगा, लेकिन वो एग्जीक्यूट तब तक नहीं होगी जब तक chapter अट्ठाईस में सेक्शन अट्ठाईस ये बोलता है कि सेशन जज, एडिशनल सेशन जज डेथ पेनल्टी दे सकता है, लेकिन वो एग्जीक्यूट तब तक नहीं होगी, उसको डेथ पेनल्टी दी तब तक नहीं जाएगी जब तक chapter एट में जैसे कि दिया गया है तब वैसे हाई कोर्ट द्वारा कंफर्म ना करा लिया जाए, ठीक है। तो ऐसे ही सेक्शन अट्ठाईस का चैप्टर अट्ठाईस से संबंध बनता है, ठीक। चलिए क्या बोलता है ये chapter, submission of death sentence for confirmation, ठीक है, चैप्टर का नाम है, ठीक है, confirmation of death sentence एक ही बात है। सेक्शन three sixty six ये क्या बोलता है? ये केवल सबमिशन की बात बोलता है कि sentence of death to be submitted by court of session for confirmation, ठीक है। थ्री सिक्सटी सिक्स क्या बोलता है? इसमें दो इसमें दो दो प्री के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। प्री केस में दो क्वेश्चन बनते हैं और बहुत कंफ्यूजन होती है उनमें, ध्यान से सुनिएगा। पहली बात कि ये कहाँ दिया हुआ है कि confirmation के लिए जाएगा, ठीक है, और दूसरी बात कि power of high court to confirm the death sentence ये कहाँ दिया हुआ है। चलिए दोनों के हेडिंग पे ध्यान रखिएगा। ये बोलते हैं sentence of death to be submitted by court of session for confirmation three sixty six, और दूसरा हम थ्री सिक्सटी एट की बात करते हैं, power of high court to confirm the sentence और अनल कन्विक्शन, ठीक है। ये दोनों ही पूछे जाते हैं प्री में, डायरेक्ट इसकी हेडिंग डाल देंगे और आपको बताना होगा कहाँ पे है, ठीक है। तो कभी भी सबमिशन की बात की जाए, ठीक है, कि कोर्ट ऑफ सेशन द्वारा हाई कोर्ट को कब सबमिट किया जाएगा, ठीक है, कि क्या है, sentence of death to be submitted by court of session for confirmation, किसको भेजा जाएगा? इसका सबसेक्शन वन बोलता है कि shall be submitted to high court, ठीक है, थ्री सिक्सटी सिक्स के हिसाब से by court of session, court of session submission के लिए भेजेगा, कहां? Shall be submitted to high court, ठीक है, किसके पास जाएगी? ऑब्वियसली हाई कोर्ट के पास, ठीक है। यहाँ पे कोर्ट ऑफ सेशन का मतलब सेशन जज, एडिशनल सेशन जज, ठीक है, क्योंकि इन्हीं के पास पावर है डेथ पेनल्टी देने की। असिस्टेंट सेशन जज कितनी दे सकता है? अप टू टेन ईयर्स, ठीक है। दूसरी बात, जब तक के लिए हाई कोर्ट को भेजा जा रहा है, मान लो कोर्ट ऑफ सेशन में ट्रायल चल रहा था और उस वहां पे क्या हुआ क्या हुआ उसे डेथ पेनल्टी दे दी गई, ठीक है। तो एक तो उन्हें पता है कि हमें थ्री सिक्सटी सिक्स के थ्रू इसको confirmation के लिए कहाँ भेजना है, हाई कोर्ट के पास। इसका सबसेक्शन टू बोलता है उसी दौरान वो दूसरा ऑर्डर पास कर देंगे जब तक के लिए वो हाई कोर्ट के पास जाता है केस, ठीक है, जब तक हाई कोर्ट के पास confirmation के लिए पेंडिंग रहता है तब तक के लिए उसे क्या किया जाए, एक्यूज को यस जेल में रखा जाए, ठीक है, वो भी ऑर्डर पास कर देंगे। पढ़िए, the court passing the sentence shall commit the convicted person to jail custody under a warrant, ठीक है, कोई इशू तो है नहीं इसमें। चलिए अगला पढ़िए, power to direct further inquiry to be made और एडिशनल एविडेंस टू बी टेकन, ठीक है। देखो ये chapter pre point of view से थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट, ज़्यादा नहीं है, ठीक है। डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं आते हैं, लेकिन मेन से भी थोड़ा बहुत पूछ दिया जाता है, ठीक है, लेकिन कॉन्सेप्चुअल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक तो मेरे हिसाब से मानना है कि जिस चीज़ में डेथ इन्वॉल्व हो जाए ना, डेथ पेनल्टी हो, ठीक है, किसी भी, चाहे आईपीसी का कोई भी सेक्शन जिसमें डेथ पेनल्टी तक दी हो, वो इम्पोर्टेंट हो जाता है, ठीक है। आप इसमें CrPC में कि डेथ पनिशमेंट का फॉर्मेट कैसा होता है, स्पेशल रीज़न लिखना होता है, कौन कौन डेथ पेनल्टी दे सकता है, डेथ पेनल्टी एग्जीक्यूट कैसे होगी, डेथ पेनल्टी कौन कंफर्म करेगा, ठीक है, ये सब चीज़ें डेथ से रिलेटेड कोई चीज़ आ जाती है, ठीक है, डेथ पनिशमेंट से रिलेटेड कोई चीज़ आ जाती है तो वो अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाती है, ठीक। चलिए, तो क्या हुआ, जब तीन सौ छियासठ में कोर्ट ऑफ सेशन द्वारा हाई कोर्ट के पास केस आ गया confirmation के लिए, अब क्या करेगा हाई कोर्ट? तो ये तीन सौ सरसठ, तीन सौ अड़सठ ये बात बताते हैं कि क्या करेगा। तीन सौ सरसठ क्या बोलता है कि अगर भैया उसे एडिशनल एविडेंस लेने होंगे तो वो ले सकता है, ठीक है। कोई इंक्वायरी करनी, फर्दर इंक्वायरी करनी उन्हें, अगर अगर हाई कोर्ट को ऐसा लगता है कि फर्दर इंक्वायरी और करनी चाहिए तो वो भी करवा सकते हैं, ठीक। चलिए, कुछ खास है इसमें? कुछ भी खास नहीं है, और कुछ प्री में इसमें पूछा भी नहीं जाता तीन सौ सरसठ में। तीन सौ अड़सठ power of high court to confirm sentence और एनल कन्विक्शन। अब पावर ऑफ, अब हाई कोर्ट के पास क्या पावर है कि वो क्या कर सकता है? भाई साहब हाई कोर्ट कुछ भी कर सकता है, ठीक है। कुछ भी का मतलब वैसे तो सेम पावर होती है जो अपील के थ्रू आता है, ठीक है, वैसी ही सेम पावर है, बस ये है कि इसमें confirmation में जो कन्विक्टेड पर्सन होता है उसे उसका पास राइट टू हेयर नहीं होता है, ठीक है, सुना नहीं जाता है उसे। किसमें? confirmation के केस में थ्री थ्री सिक्सटी एट में थ्री सिक्सटी एट की पावर जब हाई कोर्ट इस्तेमाल कर रही होगी तो वो कर तो कुछ भी सकती है, बिल्कुल सेम उसी तरह जैसे अपील के टाइम पे वो कर सकती है, ठीक है। बस क्या नहीं होता है कि भाई इसमें बस अंतर इतना है कि कन्विक्टेड पर्सन को सुनते नहीं है बस, ठीक है, उसके अलावा सारी वही पावर होती है। क्या क्या पावर है? या तो सिंपल सा कंफर्म कर दो, ठीक है, कंफर्म कर दिया कि भाई उनने डेथ पेनल्टी दी, इनने मोहर लगा दी, ठीक है, या convict for one any other offence, उसे कोई और ऑफेंस के लिए convict convict for for punishment, गलत होगा, रुकिए, पहला तो कंफर्म कर दिया, ठीक है, दूसरा पास एनी अदर सेंटेंस। समझ में आ रहा है कि नहीं? अरे तो तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है, और अगर ठीक हो गया तो संडे को लाइव लेक्चर लूंगा, ठीक है, मतलब लाइव अपना कुछ ना कुछ रहेगा, ठीक है, और अगर ठीक नहीं हो पाया तो नहीं रहेगा। क्या है, या तो साफ साफ सीधे कंफर्म कर दो, या कोई अदर सेंटेंस दे दो कि भैया उसे डेथ उसे डेथ पेनल्टी हुई है, आपने लाइफ इम्प्रिजनमेंट कर दिया, ठीक है, आप कर सकते हैं, ठीक है, या एनल कर दो। अनल का मतलब क्या, जो कोर्ट ऑफ सेशन ने जो जजमेंट दिया उसको इन इनवैलिड कर देना, ठीक है, उसको एनल भी कर सकते हैं। और क्या क्या है, convict the accused for any other offence, किसी और ऑफेंस के लिए भी उसे कन्विक्ट कर सकते हैं, convict the accused for any other offence. लेकिन इसमें ध्यान रखना होता है कि उसी ऑफेंस के लिए कन्विक्ट कर सकते हैं जिसके लिए कोर्ट ऑफ सेशन भी कर सकती होती है उस समय, ठीक है, और या उसे एक्यूट कर दो, ठीक है, एक्यूट एक्यूट भी कर सकते हैं, ठीक। तो इसका मतलब है, कहने का मतलब है सब कुछ कर सकते हैं। डेथ पेनल्टी को लाइफ इम्प्रिजनमेंट में चेंज कर सकते हैं, डेथ पेनल्टी को किसी और सेंटेंस में कोई और पनिशमेंट के लिए उसे कन्विक्ट कर सकते हैं, ठीक है। डेथ डेथ पेनल्टी को इनवैलिड भी बोल सकते हैं, मतलब अन, उसको अनल कर सकते हैं, ठीक है, उसे एक्यूट भी कर सकते हैं, ठीक। अगर चाहे तो री ट्रायल भी बोल सकते हैं, ठीक है, दोबारा उसका ट्रायल चालू हो, ठीक। अब क्या होता है, लेकिन confirmation के केस में, ठीक है, कंफर्म अगर करना है तो इन्हें दो चीजों का ध्यान रखना होगा। क्या कि confirmation तब तक नहीं होगा जब तक उसके पास जो राइट टू अपील है अगर है तो वो एक्सपायर ना हो जाए, ठीक है, और अगर अपील एक्सेप्ट हो गई है, ठीक है, अगर अपील एक्सेप्ट हो गई है तो जब तक वो अपील जो है डिसाइड ना हो जाए। समझ में आ रही बात की नहीं? शायद इसके प्रोविजो में दिया हुआ है, हाँ ठीक है। Provided that no order of confirmation, क्या है, no order of confirmation shall be made under this section until the period allowed for preferring an appeal has expired or if an appeal is presented within such period until such appeal is disposed of। सीधी सी बात है, मान लो कि कोर्ट ऑफ सेशन ने, ठीक है, किसी को डेथ पेनल्टी दी, ठीक, तो इससे क्या होगा, दो बातें हैं। इन्होंने पहला तो उसे भेज दिया हाई कोर्ट के पास अंडर सेक्शन तीन सौ छियासठ, किसके लिए, confirmation के लिए भेज दिया कि नहीं, ठीक। कन्विक्ट को कहाँ भेज दिया, कन्विक्ट को भेज दिया जेल में, ठीक। चलो अब कन्विक्ट के पास क्या है, एक राइट टू अपील भी है उसमें कि वो हाई कोर्ट के पास अपील भी कर सकता है, ठीक है। तो जब तक ये राइट टू अपील इसके पास है, मान लो सिक्सटी डेज का टाइम है अपील करने का, या तो ये टाइम एक्सपायर ना हो जाए, ठीक है, ये एक्सपायर ना हो जाए, सिक्सटी डेज बीत ना जाए, या अपील जो की है हाई कोर्ट को, ठीक है, अपील जो हाई कोर्ट को की है वो डिसाइड ना हो जाए। जब तक ये दोनों चीज़ें नहीं हो जाती, ठीक है, या तो ये हो जाए या ये हो जाए, तब तक हाई कोर्ट तीन सौ अड़सठ का पावर इस्तेमाल करते हुए, ठीक है, डेथ पेनल्टी को कंफर्म नहीं करेगा, confirmation के ऑर्डर नहीं देगा, ठीक है, समझे कि नहीं। मान लो कि राइट टू अपील में हाई कोर्ट के पास आया, ठीक है, इन्होंने मान लो तीस दिन, इनके पास तो कोई टाइम पीरियड तो है नहीं तीन सौ अड़सठ में कि कितने दिन के अंदर करना है, कोई टाइम पीरियड है दिया हुआ है क्या? नहीं दिया हुआ, कोई टाइम पीरियड नहीं है। मान लो इन्होंने तीस दिन के अंदर कंफर्म कर दिया, समझे नहीं, तो यार उसके पास तो अभी अपील करने का राइट है ना, है कि नहीं, अपील करेगा वहां पे भाई शायद चेंज हो जाए, अपीलेट कोर्ट के पास क्या क्या पावर होती है, सब कुछ होती है, एक्यूटल में आ जाए वो, है कि नहीं। तो इसलिए ये चीज़ का ध्यान में रखा गया है, इसका प्रोविजो बोलता है, कोई टेक्निकलिटी थोड़े है इसमें। थ्री सिक्सटी नाइन क्या बोलता है कि भैया कम से कम टू जजेस द्वारा साइन होना चाहिए, ठीक है। क्या है थ्री थ्री सिक्सटी नाइन क्या बोलता है कि जो डेथ सेंटेंस होगा, ठीक है, अगर हाई कोर्ट द्वारा कंफर्म किया जाएगा तो कम से कम दो जजेस द्वारा कंफर्म किया जाए। अगला सेक्शन इसका ये बोलता है थ्री सेवेंटी, अगर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आते हैं, ठीक है, अगर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आते हैं तो तीसरे जज को बुला लिया जाएगा, ठीक है। अगर मान लो दो दो हैं जजेस, एक कह रहा है कि डेथ होनी चाहिए, दूसरा कह रहा है नहीं होनी चाहिए, ठीक, तो तीसरे जज साहब को और बुला लो, जहाँ मेजोरिटी है वही हो जाएगा, ठीक। दवाई से इचिंग होने लगी यार, चलो। Procedure in case of difference of opinion, ठीक हो गया। तीन सौ इकहत्तर procedure in case of submitted to high court for confirmation. अब क्या होगा कि जैसे ही हाई कोर्ट ने अगर कंफर्म कर दिया, तीन सौ इकहत्तर क्या बोलता है कि कंफर्म कर दिया, तो क्या होगा, तो वहां का रजिस्ट्रार सील लगा के और कोर्ट ऑफ सेशन को भेज देगा, ठीक है। समझ में आई कि नहीं बात? पढ़िए तीन सौ इकहत्तर, रीड मारिए। Procedure in case submitted to High Court for confirmation. In cases submitted by Court of Session to the High Court for confirmation of a sentence of death, the proper officer of the High Court, line कर लीजिएगा, proper officer of the High Court shall without delay after the order of confirmation or other order has been made by the High Court send a copy of the order under seal of the High Court and attested with his official signature to the Court of Session. Confirm करके वो क्या करेंगे, कोर्ट ऑफ सेशन को दोबारा भेज देंगे, ठीक। उसके बाद क्या होगा, फिर कोर्ट ऑफ सेशन उसको एग्जीक्यूशन के लिए भेज देगी। एग्जीक्यूशन पूरा चैप्टर है हम लोग का, ठीक है, एग्जीक्यूशन के लिए भेज देगी। कहाँ पे, सेक्शन चार सौ तेरह में, ठीक है, चार सौ तेरह में उसे कोर्ट ऑफ सेशन उसे एग्जीक्यूशन के लिए भेज देगी, फिर वो एग्जीक्यूट कर दिया जाएगा, उसे डेथ पेनल्टी दे दी जाएगी, ठीक है। तो क्या क्या था इसमें, सेक्शन अट्ठाईस था, अट्ठाईस के बाद चैप्टर अट्ठाईस, चैप्टर अट्ठाईस में दो ही सेक्शन पे मेन फोकस करना है हमें। तीन सौ छियासठ में confirmation के लिए भेजा गया और तीन सौ अड़सठ में हाई कोर्ट ने कंफर्म करना चाहा तो कंफर्म किया, एनल करना चाहा एनल कर दिया, फर्दर ट्रायल समझा फर्दर ट्रायल कर दिया, ठीक है, या कोई और कन्विक्शन देना चाहा कोई और कन्विक्शन दे दी, ये ये सारी चीजें, ठीक। एक्यूट करना चाहा तो एक्यूट कर दिया, ठीक है। अब इतना हो गया। उसके बाद में उसको एग्जीक्यूशन के लिए कहा गया चार सौ तेरह में, ठीक। चार सौ तेरह खोलिए एक बार देख लीजिए। अगला बहुत ही इंटरेस्टिंग चलेगा, अपील, समझे कि नहीं, तो खत्म होने के कगार पे आ गया। हम्म हम्म चैप्टर सेक्शन चार सौ तेरह फर्स्ट पार्ट इसमें लिखा है ए death sentence की death sentence कब कब होगी, ठीक है। Execution of order pass under section three sixty eight, ठीक है, जो थ्री सिक्सटी एट में, थ्री सिक्सटी एट समझ गए ना, इसमें दो सेक्शन देखा, थ्री सिक्सटी एट ये रहा पूरा। थ्री सिक्सटी एट में अगर कंफर्म अगर कंफर्म करके भेज दिया जा रहा है तो क्या होगा, तो यहाँ पर कैसे एग्जीक्यूट होगा दिया हुआ है, रीड मार लीजिएगा, समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए, उम्मीद करता हूँ कि जल्दी मैं आपको अपील भी पढ़ा दूंगा, ठीक है। तबीयत सही रही तो कल ही रिकॉर्ड कर दूंगा। हम्म चलिए, वीडियो को अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर किया करिए, ठीक है, और दूसरों का भी भला करिए, उनको ये वीडियो शेयर करके, ठीक है। चलिए, thank you.